तो हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मैं अच्छी हूँ, ओके? टेंशन मत लेना, मैं अच्छी हूँ इसलिए वीडियो बना पा रही हूँ, ओके? बहुत सारे लोग पूछते हो, मतलब मैसेज में पूछते हो, पता नहीं कमेंट में पूछने को क्या डरते हैं, पता नहीं। ओके, क्या प्यार किया तो जब प्यार, गाना गाना मेरे हाथ से नहीं होता, ओके? तो कमेंट देखी थी कि दीदी हम जब भी, भी मैं हेयर रिमूव करती हूँ अपने बॉडी के किसी पार्ट में तो मुझे दो तीन दिन खुजली होती है या रैशेज़ होते हैं, स्पेशली अगर wax करते हो ये चीज़ होती है, ओके? wax ऐसे ऐसे होने का कारण के पीछे क्या है, या तो आपका मतलब जो आप हाइजीन अच्छी तरह नहीं रख पा रहे हो, या तो आप wax करने से पहले अच्छी तरह क्लीन नहीं कर पा रहे हो, या तो wax करने के बाद आप अच्छी तरह क्लीन नहीं कर पा रहे हो, ओके? तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जब भी भी आप wax करते हो तो सबसे पहले एस्ट्रीजेंट लगा ले, उसको अच्छी तरह साफ़ कर ले और उसके बाद wax प्रयोग करें। wax कभी भी प्रयोग करते वक्त आपके लिए अलग से स्पैचुला ले, या अगर आप ब्यूटी पार्लर में जाते हो तो भी आपको क्या करना है, उनको बोलना है कि आप स्पैचुला बदलिए और जो भी मतलब स्ट्रिप है वो डिस्पोजेबल होना चाहिए, और हो सके तो आप लिपोसोल्यूबल wax में जाए, हाइड्रोसोल्यूबल नहीं। हाइड्रोसोल्यूबल में क्या होता है, जल्दी से जल्दी जर्म्स बनने के कारण होता है, मतलब बैक्टीरिया वगैरह फैल सकता है, लेकिन लिपोसोल्यूबल बहुत अच्छा है। अगर इससे भी अच्छा कॉस्ट, अगर ज़्यादा पैसा दे सकते हो तो आप क्रिस्टल यानी बीन्स wax में भी जा सकते हो, ओके? बीन्स wax सबसे हाइजीन माना जाता है क्योंकि वो जितना यूज़ किया और फेंक दिया, दोबारा उधर डुबाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर डूबता भी है तो ड्राई फॉर्म में होता है, सूख जाता है, तो उसमें बैक्टीरिया ज़्यादा पनप नहीं पाते, ओके? तो ये कर सकते हो। अगर आपने wax कर लिया, हो गया है wax, उसके बाद आपको dane आते हैं या इरिटेट होता है, तो उसके लिए क्या करना है, आप जब भी, भी नहाते हो, नहाते पानी में आप एक दो चुटकी एलम यानी त्रुटि यानी फिटकिरी डाल लो और एक दो चुटकी हल्दी डाल लो, और मिल जाए तो हो सके तो चार पांच पत्ते नीम के कूट के वो पानी डालो, वो पानी से आप नहा लो तो अच्छा होगा। अगर ये सब करने में झंझट आता है, आपको बुरा लगता है, मतलब टाइम ही नहीं है, बहुत बिजी लोग हो आप लोग, हाँ मुझे पता है, तो उन लोगों के लिए क्या करना है, आप सिंथॉल, सिंथॉल नहीं सॉरी <laughs> डेटॉल हो गया, सेवलॉन हो गया, इनके दो चार ढक्कन डाल के बकेट में पानी में, उस पानी से नहाना है, तो उसके बाद ये नहीं होता है। अगर ऐसे होता है, मतलब हो जाता है या बढ़ जाता है, तो आप क्या कर सकते हो, पानी और डेटॉल को डाइल्यूट करके उससे आप अपना बॉडी वाइप कर सकते हो, जिसकी वजह से आपके रैशेज़ या खाज खुजली नहीं होगी, okay? Thank you so much.